हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। आज कुछ ऐसे बहुत ही खूबसूरत Ornamental plants लेकर आई हूँ जो आप अपने होम गार्डन में लगा कर रख सकते हैं। ये जो प्लांट्स होते हैं ये परमानेंट प्लांट्स भी होते हैं। अगर एक बार इन पौधों को आप अपने घर में लगाते हैं और उसके अच्छे से देखभाल करते हैं तो कई सालों तक ये प्लांट्स आपके घर में बने रहेंगे। तो कौन-कौन से प्लांट्स हैं, चलिए वीडियो शेयर करती हूँ। अगर आप लोगों को मेरे प्लांट वीडियोस अच्छे लगते हैं तो please like share and subscribe ज़रूर करें मेरे channel gardening with geet kumar को। पहला जो प्लांट है ये है अरेका पाम और ये बहुत ही अच्छे air purifying plants होते हैं जो कि हवा को बहुत अच्छे तरीके से साफ़ करते हैं। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। इन पौधों को अगर लाया हो तो अपने घर में ऐसी जगह रखें जहाँ पे इस, इसे ब्राइट लाइट मिले और अगर सुबह की एक से दो घंटे की हल्की धूप मिलती है तो ये प्लांट्स बहुत अच्छी तरह से अपनी ग्रोथ करते हैं। ये था पहला प्लांट फ्रेंड्स, अरेका पाम। इसके अलावा जो प्लांट्स हैं ये है क्रोटन प्लांट। इसकी भी बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं और बहुत ही खूबसूरत प्लांट में से एक है। और ये जो प्लांट्स होते हैं इसकी खूबसूरती इसकी पत्तियों से ही होती है क्योंकि इसमें फूल नहीं आते हैं। ये इंडोर प्लांट्स होते हैं, आप घर के अंदर इन प्लांट्स को लगा कर रख सकते हैं, लेकिन इन प्लांट्स को अच्छी लाइट मिलनी चाहिए और सुबह की एक से दो घंटे की हल्की लाइट अगर मिलती है तो ये प्लांट्स बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ करते हैं अपनी। तो दूसरा प्लांट था फ्रेंड्स क्रोटन प्लांट। इसके अलावा जो आप प्लांट लगा कर रख सकते हैं वो है सिंगोनियम प्लांट। वैसे तो सिंगोनियम प्लांट्स की भी बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स ये है डॉर्फ सिंगोनियम। इसे मैंने एक सेरेमिक हाथी के पॉट में लगाया हुआ है जो एलिफेंट शेप का पॉट है मेरा सेरेमिक का, और इसकी ग्रोथ आप लोग देख रहे होंगे कितनी अच्छी चल रही है। कुछ लोग, आ, कुछ लोगों का मानना होता है फ्रेंड्स कि सेरेमिक पॉट्स में प्लांट्स अच्छी तरह से ग्रोथ नहीं करते हैं। ये सच भी है एक हद तक, लेकिन अगर उसकी अच्छी से देखभाल की जाए और उसके गमले की मिट्टी वगैरह सारी चीज़ों पे ध्यान दिया जाए तो ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते हैं, जैसे कि मेरे प्लांट्स हो रहे हैं। तो ये डॉर्फ सिंगोनियम है और ये इतने छोटे साइज़ के होते हैं, इसकी पत्तियाँ इतनी ही छोटी-छोटी होती हैं। तो ये जो तीसरा प्लांट था फ्रेंड्स ये सिंगोनियम का था। इसके अलावा जो आप प्लांट लगा कर रख सकते हैं वो है golden money plant. Money plant की कोई भी वैरायटी आप लोग लगा कर रख सकते हैं, चाहे तो मार्बल क्वीन लगा लें, गोल्डन पोथोस लगा लें, एंजॉय मनी प्लांट लगा लें फ्रेंड्स, कोई भी आप वैरायटी लगा कर रख सकते हैं मनी प्लांट की। तो ये एक परमानेंट प्लांट है, सालों साल इनकी जो ग्रोथ होती है ये बेसिकली गर्मियों में ही होती है। तो पत्तियां ये गर्मियों में ही निकालता है, सर्दियों में इनकी ग्रोथ होती तो है, बहुत कम होती है। तो आप मनी प्लांट्स को भी रख सकते हैं अपने घर में लगाकर। इसके अलावा जो प्लांट है ये है स्पाइडर प्लांट।
इसे क्लोरोफाइटम कोमोसम भी कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत प्लांट्स होते हैं और बहुत ही अच्छे air purifying plants होते हैं। हवा को साफ़ करने वाले पौधे होते हैं। हैंगिंग बास्केट में लगा कर रखें तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इन पौधों में पानी कम देने की ज़रूरत होती है क्योंकि इसके अंदर जड़ों में छोटे छोटे बल्ब्स होते हैं आलू की तरह, वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएँगे अगर आप बहुत ज़्यादा पानी डालेंगे इन पौधों में तो। इसके अलावा आप स्नेक प्लांट लगा कर रख सकते हैं, जिसे सेंसिवेरिया भी कहते हैं। इसे मदर इन लॉज टंग भी कहते हैं। ये बहुत अच्छे air purifying plants होते हैं। हवा को बहुत अच्छी तरीके से साफ़ करते हैं और इस प्लांट की भी बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। और ये जो प्लांट्स हैं, ये नासा के द्वारा approved one of the best air purifying plant में शामिल है, क्योंकि ये हवा को बहुत बेहतरीन तरीके से हवा को साफ़ करता है। और आप इस प्लांट की खास बात यह है कि बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, ज़ीरो मेंटेनेंस प्लांट है। इस प्लांट की बिल्कुल भी देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है। आप अपने घर के किसी भी घर के कोने में लगा कर रख सकते हैं, जहां इसे बहुत कम लाइट भी मिलती हो तो भी ये प्लांट बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते हैं। इन प्लांट को बस 10 से 15 दिन में एक बार पानी दे दें और साल में एक बार अच्छे से खाद डाल दें। ये प्लांट फ्रेंड्स आप फिर उसके बाद किसी भी जगह लगा कर रख सकते हैं। अगर ब्राइट लाइट मिले इन प्लांट्स को तो बहुत अच्छी तरह से ये प्लांट्स ग्रो होते हैं और एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट्स तैयार हो जाते हैं बहुत जल्दी। तो मैंने इसमें एक ही प्लांट लगाया था और इस छोटे से पॉट में, और इसकी अभी ग्रोथ प्लांट्स की देखिए फ्रेंड्स, कितने सारे प्लांट्स छोटे छोटे बेबी पप्स निकल आए हैं। अभी मुझे एक दो दिन के अंदर ही इसको शिफ्ट करना पड़ेगा दूसरे पॉट में। तो एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट्स भी आसानी से तैयार हो जाते हैं। इसके अलावा जो प्लांट है ये है फ्रेंड्स बैम्बू प्लांट। बहुत ही शुभ माना जाता है घर में रखना। कहते हैं कि इस प्लांट को अगर घर में रखते हैं तो खुशियाँ आती है घर में, प्रॉस्पेरिटी आता है, गुड लक लाता है। तो बहुत ही अच्छा प्लांट है, आप लोग भी लगाएं अगर अभी तक नहीं लगाया हो तो। इस प्लांट को आप लोग कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग को आप लोग पानी में भी डाल कर रख सकते हैं। पानी में भी ये बहुत अच्छी तरह से चलते रहते हैं, ग्रोथ करते रहते हैं और मिट्टी में भी लगा कर रख सकते हैं। तो ये था बैम्बू प्लांट। इसके अलावा जो प्लांट है फ्रेंड्स, ड्रेसिना प्लांट की एक वैरायटी है, ये देखिए। वैसे तो ड्रेसिना प्लांट की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, लेकिन ये वाली जो वैरायटी है फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है मुझे, क्योंकि ये जो प्लांट्स हैं इसकी खास बात मुझे ये लगती है कि ये जो प्लांट्स होते हैं फ्रेंड्स, ये एक ड्रॉट टॉलरेंट प्लांट है। कहने का मतलब कि इसमें कई दिनों तक मैंने पानी नहीं दिया, फिर भी इसकी पत्तियों पे कोई असर नहीं दिखा मुझे, कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई। जैसे अगर दूसरे प्लांट्स में आप पानी नहीं दें कई दिनों तक तो उसमें बहुत जल्दी उसके जो साइंस मिलने लगते हैं कि पत्तियां जो है उसकी एजेस किनारियाँ होती हैं, टिप्स, वो ब्राउन होने लगती हैं।
लेकिन इस पौधे में मैंने देखा है कई दिनों तक मैंने पानी नहीं दिया है, फिर भी इसकी ग्रोथ वैसी ही होती रहती है और इसमें कोई भी साइन ऐसा नहीं देखने को मिलता है जिससे पता चले कि ये प्लांट ख़राब हो रहा है। तो बहुत अच्छा प्लांट है, जिनके पास टाइम कम है और जो प्लांट लवर्स हैं फ्रेंड्स, वो इन पौधों को लगाकर ज़रूर रखें तो आप लोगों को बहुत आसानी हो जाएगी। इसके अलावा फ्रेंड्स और भी प्लांट है, जैसे कि पार्लर पाम है जो आप लगाकर रख सकते हैं, एक परमानेंट और बहुत ही खूबसूरत Ornamental plants में आते हैं। सिंगोनियम मैंने शेयर किया फ्रेंड्स, ये देखिए इसे एरोहेड भी कहते हैं। इसके अलावा आप लोग जीजी प्लांट भी लगा कर रख सकते हैं, जिसे जैमियोकल्कस जैमियोफोलिया प्लांट कहते हैं। एग्लोनिमा लगा कर रख सकते हैं। तो यही कुछ प्लांट्स हैं जो आप अपने घर में लगा कर रख सकते हैं। बहुत ही अच्छे प्लांट्स हैं, बहुत ही खूबसूरत प्लांट्स हैं। तो यही था आज का हमारा plant video friends. I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे channel gardening with geet kumar को। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.